इस वीडियो में TechSteps के मैं आपको बताने जा रहा हूँ किस तरह आप Upstocks आप को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं अपने फोन में तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करना ना भूलेगा साथी बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजेगा जिससे मेरे हर लेटिस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तो चलिए दोस्तो अपस्टॉक्स अप को डाउनलोड और इंस्टॉल करने के लिए मैं गूगल प्ले स्टॉर अप को ओपन कर लेता हूं अपने फोन पर उपर की तरफ सर्च बॉक्स है इस पर टैप करिए यहां सर्च बॉक्स में लिखिए अपस्टॉक्स जैसी आप अगर ना भी मिले तो सर्च कर लीजे मैं यहां पर सर्च कर लेता हूं सर्च करते ही अप स्टॉक्स ओपन हो गया है उसके सामने इंस्टॉल की बटन है डाउनलोड और इंस्टॉल करने के लिए इंस्टॉल की बटन पर टैप कर दीजे इंस्टॉल करने के पहले अगर आप और details पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ app के नाम पर tap कर दीजे app से related सभी details यहाँ पर open हो जाएंगी जैसे कि reviews, app का size, rating कितनी है कितने downloads हो चुके हैं यहाँ पर about this app का section है details जानना चाहते हैं तो इस पर tap कर दीजे तो सभी details यहाँ पर open हो जाएंगी मैं back ले चलता हूँ यहाँ से आप rate कर सकते हैं app को सारी ratings दे सकते हैं, reviews पढ़ सकते हैं और download और install करने के लिए यहाँ पर install का button है इस पर आप tap कर दीजे दोस्तो download start हो चुका है दोस्तो download complete हो चुका है app का installation start हो चुका है थोड़ी दिर में installation complete हो जाएगा दोस्तो app successfully download और install हो चुका है फोन पर app को use करने के लिए यहाँ पर open की button है उपन पर tap कर दीजे उमीद करता हूँ आपको समझ में आओगा upstocks app को किस तरह आप download और install कर सकते हैं अपने फोन पर वीडियो को like करिए चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बिलते हैं अगले वीडियो में